Good morning everyone. Good morning to all of you students and once again welcome to you on our online classes. And देखिए स्टूडेंट्स, जैसा इसके अंदर आपको दिख रहा है, हमने 5.1 के अंदर थोड़ा सा प्राइम फैक्टर्स, फैक्टर्स, एलसीएम यानी कि लोवेस्ट कॉमन मल्टीपल्स के बारे में डिस्कस किया था। मल्टीपल्स क्या होता है मैं एक बार आपको वापस रिवाइज करवा दूँ। मल्टीपल्स का मतलब जैसे अगर आपसे पूछते हैं कि फोर का मल्टीपल्स क्या होगा, तो जो फोर की टेबल में आने वाले सारे नंबर्स हैं वो हो जाएंगे फोर के मल्टीपल्स। फाइव के मल्टीपल्स कौन से होंगे, फाइव की टेबल में आने वाले सारे। सिक्स की टेबल में आने वाले सिक्स के मल्टीपल, यानी कि किसी भी नंबर की टेबल में जो नंबर्स आ रहे हैं वो उसके मल्टीपल्स होते हैं। ओके, अब आप देखिए हमने इसका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट और सेकंड हमारा कंप्लीट हो गया था। आज हमें इसका करना है क्वेश्चन नंबर थर्ड, और काफ़ी अच्छा कंसेप्ट है, find the LCM by prime factorization. आपको prime factorization method से इसका एलसीएम फाइंड करना है। देखो एक तो हमने कल एलसीएम फाइंड करने का लास्ट वाली क्लास के अंदर हमने एलसीएम कैसे फाइंड किया था वो हमने फाइंड किया था, है ना। पहले इनका कॉमन मल्टीपल्स लिखे थे, फिर मल्टीपल्स में देखा था कि कौन सा कॉमन आ रहा है वो क्या होता है उसका एलसीएम होता है। आज आपको दूसरे मेथड से सीखना है and that is prime factorization. अब prime factorization method क्या है, बहुत यूज़फुल है, इसको समझने की ट्राई कीजिएगा। और हम इसका क्वेश्चन नंबर करते हैं फर्स्ट। तो देखिए फर्स्ट नंबर क्वेश्चन कैसे होगा इसका। हम्म, देखिए इसके अंदर 28 एंड 84, ठीक है। देखो वैसे तो आप ना एक इसका मल्टीपल से करोगे तो भी आपको आंसर तो मिल ही जाएगा, लेकिन क्वेश्चन में लिखा है prime factorization, तो आपको prime factorization से ही करना पड़ेगा। अब prime factorization क्या होता है देखिए, ये आपको जो दिख रहे हैं ऐसे जो बने हुए लाइन्स वगैरह, इसको हम prime factorization कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, prime factorization. इस वाले मेथड को prime factorization हम कहते हैं। और या लगभग सारे बच्चों ने एक बार ने एक बार तो कहीं ना कहीं देखा ही होगा। तो अब इसको देखिए, इसको आपको सोल्व कैसे करना है। सबसे पहले 28 है तो मैंने 28 का prime factorization किया, 84 फिर मैंने इधर पास में 84 का prime factorization किया। Prime factorization कैसे करते हैं वो समझिए। देखिए इन दोनों को, यहाँ पर लिखा है 28, सबसे पहले मुझे इसको डिवाइड करना है 2 से। किससे डिवाइड करोगे, सबसे पहले आप 2 से डिवाइड करोगे। अगर कोई नंबर 2 से डिवाइड नहीं होगा तो हम आगे वाले नंबर के पास में जाएंगे, यानी कि 3 के पास में जाएंगे, फिर 4 के, वैसे 4 आएगा ही नहीं इसके अंदर, फिर भी आप चेक करने के लिए 4 से कर सकते हो। फिर हम 5 से करेंगे, ऐसे करना है आपको। तो देखो 28 को मैंने 2 से डिवाइड किया तो कितने बार डिवाइड हो गया, 14 टाइम। क्या सर कहाँ पे डिवाइड किया, वो रफ के अंदर आपको करना पड़ेगा सेल्फ, मैंने तो डायरेक्ट लिखा है इसके अंदर, ठीक है ना। आपको रफ के अंदर सोल्व करना है, फिर आपको प्रैक्टिस करनी है। तो देखिए पहले मैंने 28 को 2 से डिवाइड किया तो कितना हो गया, 14 टाइम डिवाइड हो गया। अब देखो 14 टाइम जो इसको पहले आप बुझाओ एक बार, ये पास में लिखा हुआ है, आप इसे मान लीजिए इसको।
ठीक है ना, ये इतना सा आया है इसके अंदर, ठीक है ना। मैंने ट्वेंटी एट को टू से डिवाइड किया तो कितना आ गया, फोर्टीन। अब देखो फोर्टीन आ गया तो फोर्टीन तो और टू से डिवाइड हो रहा है, तो और मैंने इसको टू से डिवाइड किया, तो अब ये टू से डिवाइड होने से होने से कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा सेवन। अब देखो अब मैं सेवन को और टू से डिवाइड करूँगा क्या, अब मैं सेवन को और टू से डिवाइड नहीं करूँगा, क्यों, क्योंकि टू की टेबल में सेवन नहीं आएगा और सेवन जो है वो टू से डिवाइड नहीं होगा, इसलिए टू से नहीं होगा तो मैं थ्री से, देखो थ्री से भी सेवन डिवाइड होगा नहीं, फोर के टेबल में भी आता नहीं है, फाइव के टेबल में नहीं आएगा, सिक्स की टेबल में भी नहीं आएगा, डायरेक्ट आएगा सेवन की टेबल में। तो फिर मुझे सेवन को किससे करना पड़ेगा डिवाइड, डायरेक्ट सेवन से करना पड़ेगा, और मैं किसी भी नंबर से डिवाइड नहीं कर सकता। तो देखो मैंने इसीलिए यहाँ पे ऐसे लिखा है, पहले इसको टू से डिवाइड किया, फोर्टीन आ गया, फोर्टीन को और टू से डिवाइड किया, सेवन आ गया, फिर मुझे सेवन को सेवन से डिवाइड करना पड़ा, तो मेरा आंसर क्या आ गया, वन आ गया, ठीक है। और वन आने के बाद में आपको रुकना है, इसके आगे आपको डिवाइड नहीं करना है, क्योंकि वन किससे होगा, वन से होगा, फिर वन वन आगे से चलता ही जाएगा, उससे उसका कोई मीनिंग नहीं रहेगा, ठीक है। तो देखो ये तो हो गया इसके अंदर। अब ऐसे कैसे आपको इसके अंदर जो लिखा हुआ है एट्टी फोर, एट्टी फोर के साथ में करना है। सबसे पहले मैंने इसको टू से डिवाइड किया तो मेरा फोर्टी टू आ गया, फोर्टी टू और टू से डिवाइड हो रहा है और मैंने टू से डिवाइड किया, पता कैसे चलेगा, इवन नंबर और ओड नंबर है। मैंने आपको लास्ट वाले क्लासेस के अंदर इवन और ओड पढ़ाया था, और इसीलिए कहा था आप पीछे वाली क्लास को रिवाइज कीजिएगा साथ में, तभी आपको आगे वाले कंसेप्ट समझ में आएंगे। अगर आपको इवन और ओड मैंने समझाए थे, अगर आपको लर्न नहीं है तो फिर आपके समझने में दिक्कत आएगी, ठीक है। तो फोर्टी टू को टू से डिवाइड किया तो कितना आ गया, ट्वेंटी वन। अब ट्वेंटी वन ना तो टू से डिवाइड होगा, और अगर किसी बच्चे ने डिवाइड किया है तो भी डिवाइड करने के बाद में पता चल जाएगा। अब देखो आपको टाइम भले लग जाए, लेकिन आपको सारे क्वेश्चन सेल्फ करने की ट्राई करना और सही करना है, ठीक है ना, आपको उनको करेक्ट करना है। थोड़ा सा फर्स्ट फर्स्ट टाइम आप ऐसे मेथड को अगर समझ रहे हो तो देखो फर्स्ट टाइम आप कुछ भी पढ़ोगे ना, छोटा बच्चा जो होता है अगर वो काउंटिंग भी सीखेगा फर्स्ट टाइम तो वो उसके लिए टफ होती है, ठीक है। तो आप अगर इस मेथड को सबसे पहले पढ़ रहे हो, फर्स्ट टाइम है आपका, तो ऑब्वियसली ये आपको टफ ही लगेगा, ठीक है ना। लेकिन हम इस क्वेश्चन को इतनी बार करेंगे, इतनी प्रैक्टिस करेंगे कि ये क्वेश्चन आपको अच्छी तरह से लर्न हो जाएगा और आपको इसकी इतनी प्रैक्टिस हो जाएगी कि आप इसको कभी भी रॉन्ग नहीं करोगे, ठीक है। तो देखिए अब जो ट्वेंटी वन है ये टू से तो करें तो मुझे थ्री के टेबल में देखना पड़ेगा। अगर मैं इसको थ्री से डिवाइड करूँगा तो ये कितने बार हो जाएगा, सेवन टाइम, और सेवन को किससे करूँगा, वापस सेवन से करना पड़ेगा, क्योंकि सेवन किसी भी नंबर से डिवाइड होने वाला नहीं है। अब देखो ये तो मैंने कर दिया ना, ये तो हुआ है मेरा prime factorization, अभी तक इसका एलसीएम नहीं मिला है, अभी तो मैंने इसका prime factorization किया है। अब आप सही ध्यान से समझिएगा कि इसका जो prime factorization होने के बाद में ना इसका एलसीएम कैसे फाइंड करेंगे हम। सबसे पहले क्या करना है, ये जो है ना two multi two multi seven, इसको लिखना आपको यहाँ पास में ऐसे, ठीक है। फिर ये जो लिखा हुआ है two multi two multi three multi three, इसको भी इसके नीचे लिखना है यहाँ पर, ठीक है। ये तो हो गया। अब इसमें क्या करना है, देखिए, देखो इसमें और यानी कि जो मैंने बॉक्स के अंदर बंद किया ना, जो दोनों के पास आ रहे हैं, इसके पास भी टू टू टाइम आ रहा है, इसके भी टू, इसके पास भी टू कितने बार आ रहा है, टू टाइम आ रहा है। यानी जो दोनों के पास में कॉमन है ना उसको लिखो। कॉमन का मतलब जो दोनों के पास इक्वल टाइम आ रहा है, एक इसके पास भी टू टू टाइम आ रहा है, इसके पास भी टू कितने बार आ रहा है, टू टाइम, इसलिए मैंने इसको एक बॉक्स में बंद कर दिया। तो दोनों के पास टू टाइम है ना, इसलिए मैंने यहाँ पर क्या लिखा है, टू टाइम लिखा है, ये लिख दिया। और देखो सेवन भी तो है, इसके पास भी सेवन है, इसके पास भी सेवन है, दोनों के पास में सेवन है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, सेवन लिखा है। क्या सर अब थ्री का क्या करोगे, थ्री तो इस एक के पास में है, ऊपर वाले के पास में है ही नहीं। तो देखो इसको समझने का एक ही मेथड है, पहले तो आप उसको लिखो, देखो ऊपर से समझो, यहाँ से समझिए आप, इसके पास टू कितने बार है, टू टाइम, इसके पास टू कितने बार है, टू टाइम, टू टाइम दोनों के पास है, तो इन दोनों को मैंने लिख दिया। सेवन इसके पास वन टाइम, सेवन इसके पास भी वन टाइम, तो मैंने वन टाइम लिख दिया। अब ये तो हो गई, ये इसे बोलते हैं कॉमन, जो दोनों के पास होता है इसको हम कॉमन बोलते हैं। अब थ्री तो इसके पास है, इसके पास है ही नहीं। अब जो पीछे जो बचे हुए हैं ना, जो दोनों के पास कॉमन नहीं है, आपको उसको भी साथ में मल्टीप्लाई में लिखना है, ठीक है। बस यही इसका कंसेप्ट है और इसके अंदर कुछ भी नहीं है। आपको लास्ट बच्चे कंफ्यूज होते हैं लास्ट के टाइम, कैसे जो पीछे बच रहा हुआ है, ये जो थ्री बचा हुआ है ना यहाँ पर, जो कॉमन है नहीं, इसका क्या करना है, इसको भी लास्ट में मल्टीप्लाई में लिखना है। और इन सबको जैसे लिख दिया मैंने, देखो ये वाला टू यहाँ पे लिख दिया टू टाइम, ये जो सेवन आ रखा है दोनों में ये भी मैंने लिख दिया, और जो पीछे रिमेनिंग है जो कॉमन नहीं है उसको भी लिखना पड़ेगा, ठीक है। Two multi two four, four multi seven twenty eight, twenty eight को थ्री टाइम मल्टीप्लाई, ये देखो या फिर ऐसे कर लो या ऐसे कर लो, टू मल्टी टू फोर, ये मैंने फोर लिख दिया, seven multiply three twenty one, ये ट्वेंटी वन। अब मैं ट्वेंटी वन को अगर फोर से मल्टीप्लाई करूँगा तो मेरा आंसर क्या आ जाएगा, एटी फोर। तो क्या गया इसका एलसीएम, एटी फोर आएगा, ठीक है। थोड़ा सा समझने में दिक्कत हो सकती है आपको, आप लोग फर्स्ट टाइम कर रहे हो तो थोड़ा सा इसको टाइम देकर वीडियो को वापस देख लीजिएगा, और उसके बाद में इसको सेल्फ प्रैक्टिस करने, रफ के अंदर थोड़ा सा सेल्फ प्रैक्टिस करने की ट्राई कीजिएगा, तभी ये क्वेश्चन आएंगे आपको, क्योंकि मैथ्स है, other subject needs learning, other subject में आपको लर्न करना पड़ता है, but maths is a subject that required practice, जिसके अंदर क्या करना पड़ेगा आपको, आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ओके। तो थोड़ा सा सेल्फ करने की ट्राई करना है, नहीं आता तो ऑब्वियसली आप सामने देखिए वापस, जैसा मैंने कंसेप्ट बताया उस वाले कंसेप्ट को फॉलो कीजिएगा, आपका वापस क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ओके। लेकिन प्रैक्टिस आपको करनी पड़ेगी। देखो एलसीएम जो होता है ना, ये जो नंबर है ना, एलसीएम हमेशा इनसे बड़ा आएगा, या तो जो सबसे बड़ा है उसके इक्वल आ जाएगा, एटी फोर तो एटी फोर भी आ सकता है, ठीक है, लेकिन एटी फोर यानी कि इनसे सबसे बड़े वाले के इक्वल या उससे भी बड़ा आएगा, छोटा कभी नहीं आएगा, है ना। एलसीएम जो है ना वो एटी फोर से स्मॉल कभी नहीं मिलेगा आपको, इससे कम कभी नहीं आएगा, एलसीएम हमेशा बड़े आता है।
या तो सबसे बड़े वाले नंबर के इक्वल आएगा या उससे भी बड़ा आएगा, छोटा एलसीएम कभी भी नहीं आएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका answer 84 is the LCM. अब कोई कहता है सर मैं तो इसको टेबल से करूँगा, आपने जो बताया था मल्टीपल्स वगैरह, अगर आप मल्टीपल से करोगे तो भी आपको आंसर क्या मिलेगा, 84 ही मिलेगा, ठीक है। उसके अंदर आपको 28 के टेबल लिखनी पड़ेगी, 28, 56, 84 और 84 के टेबल में 84, 168। तो देखो 84 84 दोनों में कॉमन आ गया, तो ये भी मिल जाएगा आंसर, ठीक है। वो टेबल वगैरह थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, इसमें prime factorization का बोला तो आपको prime factorization से करना पड़ेगा। अब एक क्वेश्चन इसका हम और करते हैं ताकि जिन बच्चों को समझने में दिक्कत आई है वो भी एक बार वापस समझ लेंगे इसको। देखिए यहाँ से इधर 25 इधर 30, सबसे पहले तो 2 से तो डिवाइड होगा नहीं, 3 से भी नहीं होगा, ना तो 3 के टेबल में आएगा ना 2 के टेबल में आएगा। देखो कंप्लीट डिवाइड होना चाहिए, कंप्लीट डिवाइड अगर नहीं हो रहा है ना तो फिर आप उसको डिवाइड नहीं कर सकते। ऐसा नहीं कि सर रिमाइंडर कुछ आ रहा है, रिमाइंडर से नहीं चलेगा। अगर नंबर कंप्लीट डिवाइड हो रहा है, उसके टेबल में आ रहा है तो ही आप डिवाइड करें। तो ये किससे होगा, डायरेक्ट 5 से होगा। 5 से कितने टाइम होगा, 5 टाइम होगा। अब वापस 5 आ गया तो मुझे वापस 5 से करना पड़ेगा। 5 5 से कितने बार हो जाएगा, 1 टाइम। तो ये तो हो गया कंप्लीट। अब आप चलिए 30 के पास में, अगर मैं 30 को 2 से डिवाइड करूँगा तो कितने टाइम होगा डिवाइड, 15 टाइम हो जाएगा ये, ठीक है ना। पूरा डिटेल आपको तो रफ के अंदर डिटेल से करना है, मैंने शॉर्ट के अंदर बताया इसको। ये 15 टाइम। अब 15 2 से होगा क्या, नहीं होगा, 2 के टेबल में 15 नहीं आता है, तो मुझे इसको 3 से करना पड़ेगा। मैंने इसको 3 से किया तो कितने बार हो गया, 5 टाइम, क्योंकि 3 के टेबल में अगर हम देखें इसको तो कौन से नंबर पे आ रहा है, नंबर फिफ्थ के ऊपर आ रहा है, तो ये आ गया फिफ्थ। वापस 5 को किससे, 5 से डिवाइड, यानी कि तो आगे से आगे आपको नंबर यूज़ में लेना है और उसको डिवाइड करना है, और लास्ट में क्या लेके आना है, 1 लेके आना है। ओके, तो देखो ये तो हो गया इसका कंप्लीट। अब वापस वही कंसेप्ट, 25 <coughs> है, यहाँ पर 5 मल्टी 5, यहाँ पर 2 मल्टी 3 मल्टी 5। अब यहाँ से देखिए, अगर मैंने इनको किसी पास में लिखा है, सबसे पहले वो देखो जो कॉमन है, इसके पास 5 कितने बार है, 1 टाइम, इसके 5 के कितने बार है, 2 टाइम। तो कॉमन का मतलब होता है जो दोनों के पास में हो, 1 टाइम इसके पास में है, 1 टाइम इसके पास है। क्या दोनों के पास 1 टाइम है? दोनों के पास 1 टाइम है। अगर मैं आपसे पूछूँ क्या दोनों के पास में 2 टाइम है? दोनों के पास में 2 टाइम नहीं है, इसके पास में 2 टाइम नहीं है, इसके पास में तो है लेकिन इसके पास में नहीं है। तो कॉमन किसको बोलते हैं, जो दोनों के पास में होना चाहिए। तो देखो इसके पास में भी 5 1 टाइम, इसके पास में भी 5 आ गया 1 टाइम। तो यहाँ से मैंने एक बार तो 5 लिख दिया, और अभी मैंने क्या बताया था, कॉमन लिखने के बाद में देखो यहाँ पर मैंने इसको बंद भी किया है ऐसे ना, इसका मतलब क्या है कि 5 दोनों के पास में है। अब मैंने कॉमन को तो लिख दिया, अब वो लिखो जो पीछे बचे हुए हैं, जो कॉमन नहीं है, जो बॉक्स के अंदर नहीं आ रहे हैं। कौन कौन नहीं आ रहा है, एक बार 5 भी नहीं आ रहा है ये वाला, एक बार 2 भी नहीं आ रहा है, और एक बार ये वाला 3 भी नहीं आ रहा। तो ये क्या आ जाएगा इसके अंदर, 3 आ जाएगा। अब इन सबको मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो देखिए कैसे हो जाएगा ये, यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है ना, फाइव को टू से मल्टीप्लाई किया, यहाँ पे देख लीजिए ये, ये तो आ गया आपको समझ में इसको, एक बार तो हमने इसको फाइव को लिख दिया, ठीक है ना, और एक बार ये वाला टू लिख दिया यहाँ पर, एक बार ये वाला थ्री भी लिख दिया और एक बार ये वाला फाइव भी लिख दिया। तो मल्टीप्लाई में आप आगे पीछे लिखो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आंसर सेम ही आएगा। फाइव को टू से मल्टी किया, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो टेन आ गया, थ्री मल्टीप्लाई फाइव को किया तो फिफ्टीन आ गया। कोई कहता है सर मैं तो ना इसको ऐसे लिखूंगा, थ्री को पहले लिखूंगा, टू को बाद में लिखूंगा, फिर फाइव लिखूंगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, इसका भी आंसर सेम ही आएगा वापस। इन दोनों से फिफ्टीन बनेगा, इन दोनों से टेन बनेगा, वापस क्या आ जाएगा वन फिफ्टी आ जाएगा, ठीक है। तो देखो मल्टीप्लाई में आप है ना नंबर का अगर, यानी मेरे कहने का मतलब है थ्री मल्टीप्लाई फोर भी ट्वेल्व होता है एंड फोर मल्टीप्लाई थ्री भी क्या होता है ट्वेल्व। अगर आप नंबर का ऑर्डर चेंज कर रहे हो तो मल्टीप्लाई में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो देखो इसका एलसीएम क्या आ जाएगा लास्ट के अंदर, इन दोनों को मल्टीप्लाई करने से क्या आ जाएगा वन फिफ्टी, ठीक है। और देखो वन फिफ्टी जो है वो दोनों से क्या आ रहा है बढ़ा रहा है। अगर आप में से किसी को चेक करना है कि सर वन फिफ्टी जो एलसीएम है वो मेरा करेक्ट है या नहीं है, तो आप है ना ट्वेंटी फाइव और थर्टी दोनों की टेबल लिखिए। आप टेबल लिखोगे ना, टेबल में आपको दो वन फिफ्टी मिल जाएगा। अगर टेबल में वन फिफ्टी नहीं आ रहा है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, आपका आंसर रॉन्ग हो जाएगा। जो नंबर टेबल में आता है ना, मल्टीपल एलसीएम हमेशा वही होता है, ठीक है ना। आप अगर टेबल लिखोगे तो आपको टेबल से भी आंसर मिल सकता है, लेकिन हमने इसको prime factorization किया है तो आपको prime factorization से भी सीखना है। तो देखो आज के लिए काफ़ी है, थोड़ा सा शायद आपको <clears throat> न्यू कंसेप्ट है तो समझने में दिक्कत आ सकती है, लेकिन आपको ऐसे नहीं कि हाँ देखो फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो तो थोड़ा सा आपको तब लग सकता है, लेकिन हमें इसके बहुत सारे क्वेश्चन अभी और करना है और आपको भी थोड़ा सा हेल्प करना पड़ेगा, थोड़ा सा घर पर बैठ कर प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है। वीडियो को एक बार और देखना भी पड़ सकता है, ठीक है, लेकिन आपको कंसेप्ट को छोड़ना नहीं है, ये काफ़ी यूज़फुल है, आगे की क्लासेस में बहुत काम आएगा। तो आपको इसको सही ढंग से सोल्व करने के वापस प्रैक्टिस करनी है घर पे बैठ के। Okay, and thank you so much for attending the class. मिलते हैं नेक्स्ट वाली क्लास के अंदर। होमवर्क कुछ नहीं है आपका, जो मैंने लिखा है आज आपको इसको सेम टू सेम लिखना है और समझने की ट्राई करना है। Okay, thank you so much. And video को लाइक करना है, जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Okay, thank you.